अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. Good morning, Subhabakhair, शुभ प्रभात इस प्यारे से गुलाब के साथ। और करते हैं आज नस्टर्शियम की बात और इसकी रिपोर्टिंग के साथ। तो चल रहा है spring सीज़न और spring सीज़न का बेस्ट flowering plant है नस्टर्शियम और इसके खूबसूरत येलो और ऑरेंज कलर होते हैं, साथ में और भी कलर्स होते हैं। अगर आपको मिल जाए कॉमनली तो यही कलर मिलता है, ऑरेंज एंड येलो। तो लास्ट ईयर मैंने लगाया था, ख़राब हो गया था गर्मी में, लेकिन फिर मैं इसका प्लांट लेकर आई हूँ क्योंकि अभी सीड से लगाने का टाइम नहीं है। लेकिन जो ये प्लांट हम ले आए हैं इसमें सीड्स भी आएंगे, तब फिर इंशाल्लाह उसको ग्रो करेंगे नेक्स्ट सीज़न के लिए। अभी तो इसकी रिपोर्टिंग की बात करते हैं जिसके लिए मैंने लिया है। तो मेरे पास एक बालकनी पर रखा हुआ प्लांटर था जिस पर स्वीट पोटैटोज़ की दोनों वैरायटी लगी थी, ग्रीन और पर्पल। तो ये बहुत अच्छे से चल रहा था, सर्दी में ख़राब हो गया और इसकी मिट्टी भी काफ़ी जड़ों से भर चुकी है, तो मिट्टी को भी सही करना था। प्लांटर में थोड़ा एनर्जी देने के लिए मिट्टी निकालनी भी थी। तो पहले तो मैंने इसमें कंपोस्टिंग मिला दी है, ये वर्मी कंपोस्ट है, लेकिन सिर्फ वर्मी कंपोस्ट मिलाने से काम नहीं चलेगा, इसमें जड़ें बहुत भर चुकी हैं तो इसको निकालते हैं। तो अब जबकि मैंने इसको मिट्टी को निकाला है तो इसमें कुछ स्वीट पोटैटोज़ भी हैं, यानी शकरकंद, जो इस वाइन की जड़ें होती हैं और शकरकंद दोनों ही वाइन में पाई जाती है, चाहे वो पर्पल हो या ग्रीन हो, शकरकंद ज़रूर निकलती है। तो आप इसको शकरकंद को कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं, लेकिन किसी ब्यूटीफुल से प्लांटर में ना लगाकर बोरी या ग्रो बैग में लगाइए ताकि आप उसे निकाल सकें। तो मैंने मिट्टी सारी की सारी पलट ली है और उसमें मिलाया है चाय की पत्ती, ये धोई हुई है, मिठास इसकी निकाल चुके हैं। यहाँ पर मैंने ली है वुड ऐश, यानी लकड़ी या कोयले या कागज़ की राख, और इसमें डाला है चावल की भूसी यानी राइस हस्क, साथ में गोट डंग। और प्लांटर को ऐसे रेडी किया है। ड्रेनेज होल पर मैंने चारकोल कोयले के टुकड़े रखे हैं और एग शेल्स अंडे के छिलके भी डाले हैं। ये डिकम्पोज हो जाएंगे धीरे धीरे।
और पूरी मिट्टी को मिलाना है, अच्छे से मिक्स करना है, फिर भरना है। और ये ग्रो बैग से हम निकाल लेते हैं नस्टर्शियम के प्लांट को। इस पर पानी नहीं है ज़्यादा तो आसानी से निकल आएगा, बस हल्के से टैप कीजिए और इसको निकाल दीजिए ग्रो बैग को। ये लीजिए, खाली हो गया। काफ़ी सॉफ्ट मिट्टी इसके अंदर भी है और ठीक है, मिट्टी सैंडी सॉइल है, जड़ें भी अच्छे से डेवलप हैं, तो हम इसको ऐसे ही रिपोर्ट कर देते हैं। नस्टर्शियम के प्लांट को पानी ज़्यादा नहीं चाहिए होता है, बस मॉइस्ट मिट्टी इसको पसंद होती है, नमी बनाकर रखना चाहिए। इसी वजह से इस पर सैंड मिलाना बहुत ज़रूरी है इसकी मिट्टी में, ताकि वेल ड्रेन मिट्टी तैयार हो जाए। और ड्रेनेज होल भी आप अच्छे से रखिए, वो बंद ना हो तो उसके ऊपर कंकड़ वगैरह रख दीजिए। इस तरह की मिट्टी नस्टर्शियम को पसंद होती है और इसको आप लॉन्ग प्लांट के तौर पर भी बांध सकते हैं या फिर इसी तरह से मिट्टी में अगर लगाएंगे तो ये बुश की तरह भी फैल जाती है। ग्राउंड क्रीपर के तौर पर आप इसको लगा सकते हैं, ज़मीन में बहुत अच्छी से फैलती है। और इसमें जब आप सीड्स आने लगेंगे तो इसको कलेक्ट कीजिएगा। वैसे जब तक इसको अगर लॉन्ग टाइम तक चलाना चाहते हैं तो सीड्स ना बनने दें, प्रूनिंग फूल की करते रहेंगे तो न्यू न्यू शूट्स आएंगे और नए फूल भी बनते रहेंगे। गर्मियों में अक्सर ये प्लांट मर जाता है, इसलिए सीड्स इसके कलेक्ट करके रखना बहुत ज़रूरी होता है। और हल्की ठंडक में तो ये प्लांट्स चल जाते हैं, लेकिन गर्मियों में नहीं चलते हैं, तो सेमी शेड में रखिएगा जहां हल्की धूप आती है, तब थोड़े दिन तक आप प्लांट को चला सकते हैं। प्लांट को अभी लाइए, सीड्स ना ग्रो कीजिए, क्योंकि मैं ये नहीं कह सकती कि अभी सीड्स ग्रो हो जाएंगे और प्लांट बन जाएंगे। नस्टर्शियम की ये एक ख़ास बात है कि ये एडिबल प्लांट है, यानी खाने लायक। इसके पत्ते सैलेड वगैरह में लोग यूज़ करते हैं, तो इस प्लांट को ज़रूर लगाइए। साथ में पत्तियों का ये जो राउंड शेप है ये बहुत खूबसूरत लगता है, बिल्कुल लोटस की लीव्स की तरह। तो वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंड्स तो एक लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करने में कुछ भी खर्च नहीं होता है, लेकिन अच्छे अच्छे वीडियोस आपको नोटिफिकेशंस के साथ मिलते रहते हैं। नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।